हेलो बच्चो आपका होमर क्लासेस में स्वागत हैं बी स्ट्रॉंग बी केरफूल लेट्स टार्ट नमस्कार बच्चो आज से हम सिक्स क्लास के वीडियो अपलोट करने जा रहे और सिक्स क्लास के जो महस होगे महरास्त्र स्टेट बोर्ड तो उसमें आपको कोई भी दिक्कत हो कोई भी प्रॉब्लेम हो कोई डिफिकल्टी हो तो आप हमसे शेयर कर सकते हैं आप कमेंट्स में दिलिख सकते हूब करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि हमारा जो ये नि कह सकते हैं तो इसमें क्या होगा दोस्तों जितने भी आपके जो फ्रेंड्स हैं या आपके रिलेटिव हैं उनको कहिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजी क्योंकि जैसे ही सब्सक्राइब करेंगे और जो बेलाइकन तो यहां अप्लोड किया कि तूरंत विदिन सेकन आपके हाँ पोच जाएगा है ना आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा तो आज से हम शुरू करते हैं मैस सिक्स यहने सिक्स क्लासिस का मैस अब मैस सिखने के पहले मैं हर एक वीडियो में कुछ न कुछ टिप्स आपको बतात आपको ज़रूरी है ना यह अगर नहीं जानोगे तो आप प्रॉब्लेम सेट नहीं कर पाऊगे तो आपको प्रॉब्लेम सेट कंप्लेट करने के लिए थोड़ी सी इनफर्मेशन ज़रू रहती है वह बहुत ही काम कि रहती है उसको इंपोर्टन इनफर्मेशन कहते हैं वह इन्फर्मेशन आप ध्यान पूर्वक सुनी बड़ा मज़ा आएगा और आपको जो जो स्टार्टिंग जो लेवल है जो मेट्री वो पूरा कन्फुजन दूर हो जाएगा वैसे तो आपके लिए नया नया जो मेट्री है न तो मैं आपको जो मेट्री में मास्टर बना सकते मालो मैंने एक ऐसी लाइन निकाल लिया ओके आप बताइए और कितनी लाइन निकाल सकते एक पॉइंट से आप कितनी लाइन निकाल सकते तो हम ऐसी भी लाइन निकाल सकते इस प्रकार से भी लाइन ड्रॉ कर सकते यह भी लाइन ड्रॉ कर सकते यह वाली भी लाइन ड् होता है ना सिर्फ only one point यह यह सिंगल points है तो मुझे बताओ एक point से यह जो एक जो single point है उस point से आपने कई सारी line draw की है ना तो इस point को बोलते हैं इस point को point of concurrence क्या बोलते हैं बच्चो point of concurrence जो point है यह point यह जिस point से कई सारी line draw कर चुके है उस point को बोलते है point of concurrence जो एक point से आपने कई सारी line draw कर चुके है ना एक point से कई सारी line draw कर चुके तो यह जो lines है यह जितने इस lines है यह जो lines है इस line को बोलते है line of concurrent यह समझ में आया बच्चो क्या बोला जिस point से कई line draw की जाती है एक ही point से कई सारी line draw की जाती है तो उसको बोलते है line of concurrent और उस point का नाम है point of concurrence यह आपको समझ में यह clear हो गया चलो अब हम next part के तरफ जा रहे हैं अब देखो बच्चो मैं आपको बहुत ही important part पढ़ाने जा रहा हूँ देखो मैं यहां लिख लेता हूँ important आप भी अपनी copy में important part ऐसा लिख सकते हो आप भी अपनी copy में important part लिख लो यह बहुत ही important है इसके basis से आप कोई भी answer दे सकते हो problem set one जो है वो पूरा इस important part पर dependent है जो कि मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ okay तो हम कोई जल्दबाजी नहीं करते आराम से लेंगे जिन बच्चों को पूरा समझना है वो बच्चे आराम से देखेंगे और जिन बच्चों को cartoon देखना है वो बन कर दीजिए और cartoon देखिए okay शुरू करें तो सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ देखिए यह जो दो point है okay यह दो point के बीच में जो line निकाली जाती है point A और point B point A और point B हो गया इसको बोलते हैं segment segment इसको short form seg भी बोलते हैं seg इसको क्या कहते है segment segment में क्या होता है point A to point B बस distance okay अब मानलो मैंने यह वाला एक point लिखा और बाद में मैंने ऐसी line निकाला यह point है point A और यह point B लेकिन वो आगे में line जा रही है अगर मानलो यह arrow हो यह arrow हो कहते हैं यानि कहीं तो भी एक एए requests रहा एक एर तो उसको हम रे बोलेंगे धनुश्य बान चला देना आप ऐसे बराबर तो क्या होता है एरो रहता है आगे एरो बान टोक तो उसको हम रे बोलेगे याद रखना बच्चो रे क्या अरे तुरे नहीं रे समझ में है रे रे का मतलब होता है किरन लड़की का नाम है लेकिन उसको किरन बोलते हैं अब दूसरा ये ये मानलों इस साइड में खैशिव और उससाइड में खैश्यक दोनों तरफ आरो रहा तो इसको लाइन बुलते हैं आप किन अपने इसे कर Σकते हो तो उसको बुलते हैं। समझ मैं अगर मैंने इसको यहां dot लगा दिया तो it is not line, it is segment, segment का मतलब होता है यह आगे नहीं बढ़ेगी, यह इतनी ही रहेगी, जैसे कि मानलो बच्छों यह है pain, यहां मैंने dot लगाये, यहां dot लगाया, यहां आगे नहीं बढ़ेगा, यहां आगे नहीं बढ़ेगा, तो that इससे लेकिन अगर इसको को बढ़ा सकते हैं तो इसको क्षाहिं अगर मैं आगे अगर बढ़ा सकता हूं, तो फिश्य लेकिन डिए जैग। समझ में ? यह सब अगर बढ़ता हो यहां पर एरो जाता हो तो रे अगर साइडेमें हम उसको Expand कर सकते है तो उसको बुलेंगे लाइन क्या बढ़ेंगे लाइन to देखो मेने यहां यह निकाल दी लेकिन कभी कभी क्या होता है इस लाइन में यहां segment भी होता है और line भी बूलते हैं अगर यह dot से dot अगर मिला दिये जाए a b तो यतना part जो है यह हो गया segment यह हो गया segment बस इतना part लेकिन यह पूरा जो part है that is called line okay यह समझ में आया होगा यानि particular distance from a to b distance from a to b segment बट इस साइड में भी अगर arrow है इस साइड में भी आरो है तो आप उसको line a b भी बोल सकते हैं इसको segment a b बोलेंगे और line a b यानि यह complete यह पूरी line है लेकिन उसमें distance segment a b तो अगर किसी ने पूछा कि यह जो part है यहां dot भी है इस साइड में dot यह देखो में dot कर देता हूँ तो इसमें क्या दीख रहा है तो इसमें आप बोल सकते हुए line भी है और segment segment a b ऐसा बोल सकते हैं और line a b भी बोल सकते हैं okay यह समझ में आया है दोनों बाते clear हो जाते इसमें कोई difficulty बच्चो कोई difficulty नहीं अब हम और एक part देखते हैं तो यह समझ में आया है अब और एक part देखो बच्चो सबसे important part किया मानलो मैंने ऐसी दो line ड्रॉ कर दी देखो दो line अब यह दो line देखे तो यह line सीधी सीधी जा रही है यह इस साइड में अगर देखे ऊगे तो इस साइड में भी completely straight forward जाएगी आपने रेल की पत्री देखे होंगे रेल की पत्री में अगर देखा जाए तो दोनों कैसे लाइन बिल्कुल अगर यहां आप खड़े हो तो यहां उनका जो distance है जैसे यहां यहां जो distance है यही distance यहां पर भी रहता है है न होता है और यहीं distance आप daub bembe में भी जाँ गे उसी train से तो वहां पर भी उतना ही distance क्यों ऐसा होता है क्योंकि distance का हो तो ट्रेन पत्री के निचे आ जायएगी distance ज्यादा ओ गया तो यह जो जितना distance है इना इस सें पर। लुंट है चलते रहीगी बराबर है तो इसको मुलते ऑफ कान्पूर देख़ो या कानपूर में धेखो डिस्टंस आपको गाते गानपूर में तो उसको कहते हैं parallel line समेच मैं बच्चो तो यह ओगई parallel line याने इसका distance क्या है सेम तो यह ओगया parallel line parallel line यह ओगई parallel line ठिक है यह समझ मैं बहुत important है बच्चो ये parallel line अब डूसरी, अब मुझे बताओ यह जो इसका डिस्टन्स अगर यहां से सेमरे तो प्रींट सेह जा सकती है इसे भी जा सकता है और एक पार्ट आता है इंटरसेक लानी इंटर्सेक्त लाइन बता हो यह क्या वगई पैरलल लाइन हो Aभी इंटर्सेक का मतलब हो यह आ तो अवरी ल्याईन आगए वोके अब दुसरी मैंने मानव ऐसी निकाल दिया तो मुझे बताएंची क्रोसिंग 90 distance अगर क्रॉसिंग जहां आता हो उसको बूलते हैं इंटर्सेक्टिंग लाइन इंटर्सेक्टिंग लाइन या नहीं यहां intersect हो रहा है intersect का मतलब होता है cross intersect का मतलब होता है cross यह intersect line यह समझ भाया तो यह parallel line यह भी parallel line और intersect आप जलबाजी मत करो बच्छो problem set 1 का answer लिखने वे जलबाजी मत करो सबसे पहले इसको पढ़ना वो जरूरी है प्रॉब्लेम सेट वन का तो एंसर अगर देखना हो तो गाइट से देखकर भी आप लिख सकते हो लेकिन आप homework classes में सिर्फ homework नहीं कर रहे हैं तो सीखना वो जरूरी है पढ़ना और सीखना दोनों अपनी अलग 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 बाते हो दों पढ़ना तो कोई भी पढ़ सकता है लेकिन सीखना यहने कुछ तो बड़े हुने तक भी सीखते नहीं है पढ़ते बहुता है लेकिन सीखना वो जरूरी है मैं आज आपको सिफ सिखा रहा हूँ हमारे homework classes में पढ़ाया भी जाता है और सिखाया भी जाता है तो intersecting line अब मैं आपको एक बात बता रहा हो बच्चो यह देखो यह वाली line और यह वाली line थोड़ा सा confusion करने के लिए मैं थोड़ा सा अलग line निकाल लेता हूँ मुझे बताओ बच्चो यह intersecting line है या parallel line अब मुझे answer चाहिए आपसे तो बताओ intersecting line है या parallel line है जोर से पटा पट जोर से बोलो intersecting line है या parallel line तो यह दिखने में parallel है लेकिन parallel नहीं intersecting line है चलो मैं आपको प्रूव करके बाएं intersecting line का मतलब है कि यह distance अलग और बाकी दूसरे जगर distance अलग रहेगा जैसे कि यह छोटा distance है यह ज्यादा बड़ा distance है ना देखो अगर मैं इस line को बढ़ा देता हूँ बढ़ा देता हूँ देखो यह line मैं बढ़ा क्रॉसिंग होगी तो that is called intersecting line तो यह भी intersecting line है वो दिखने में मैंने ऐसा draw कर दिया आपको और आपको लगता है sir crossing तो नहीं हुआ है लेकिन आगे बढ़ा हो line अगर line को आगे बढ़ा तो वो भी intersect line हो सकती है लेकिन इस line को आप कितमा भी आगे बढ़ा हो वो same to same distance रहेगा क तो मैं आशा करता हूँ बच्चो आपको यह पार्ट कुरी तरह समझ में आ गया होगा अगर नहीं समझ में आ गया हो तो वीडियो को फिर से repeat देखिए बार बार देखिए हजार बार देखिए ठीक है अब हम problem set 1 स्टार्ट करते बच्चो चलो शुरू करते हैं हाँ देखो बच्चो भी problem set 1 क्या लिखा ही आपको diagram दिया है यहने ऐसा figure दिया है आपको अकृति और look at the figure यह figure को देखना है आपको याने इस अकृति को देखना है alongside and name the following और कुछ नाम बताना है जैसे collinear point बताना है आपको raise बताना है line segment और lines ठीक है तो चलो शुरू करते हैं बराब रध्यान रखो बच्चो colinear point kolinear point का मतलब क्या होता है ? एक-hी-line में आने वाले point कम-से-कम 3 point होने चाहिए दो point तो एक line में आते ही, जैसे वाले 2 points है, तो इसको ऐसा जोड़ दो , CO-linear point का मतलब 3 point कम-से कम उससे जादा आये, तो अच्छी बात है लेकिन कम-से-कम 3 classic एक-line में आने चाहिए 1 बराबर देखे यह वाला एक M, यह O, और यह T, आ गया न? अरे हां या ना? कि बराबर है, आ गया बच्चो एकी लाइन में है, देखना इक दो तीन और देखु बच्चो और दिखेगा आपको यह दो और यह ऐसी लाइन है यह एक लाइन है और एक लाइन बढाबर फिगर को देखो आपको दिखेगा यह एक लाइन और यह लाइन इसमें तीन तीन पॉइंट आ चुके है न तो हम इसका एंसर ऐसा लिख सकते हैं को लीनियर पॉइंट तो यहां आप एंसर लिख सकते हो एंसर वन आपको दिख रहा है बच्चों यह है क्लियर ठीक है तो हम लिखने हैं एंसर को लीनियर पॉइंट का एम उ टी . time-point एम आपक हैं मो टी एंड फोइंट आयpower अर यहां यह समझ में आया होगा अख्चों आया है को लीनियर पोइंट देने क्या होता है। एक ही लाइन में आने वाले 3 या 4 या 5 यहने 3 से ज्यादा आने वाले पॉइंट तो 1 2 3 एक 2 3 और बाकी जगह यहां से ऐसी कोई लाइन ही नहीं है अगर यह वाला भी देखते हो तो ऐसी कोई लाइन नहीं है बस यह दो ही लाइन है तो यह clear हो गया जलो अब ही second रेज, रेज का मतलब क्या होता है बच्छों रे का मतलब होता है एक साइड में डॉट और बीयरी साइड में ईसी लाइन उसको बोलते हैं अब रे तो यहां पर एंसर टू रेज अब रेज कौन सा होगा देखो ओ से लेकर पी तक तो यहां पर रे आपर को और दूसरा वह है भच्चो यह यह वाला नहीं आएगा क्योंकि यह पां प्लक्र पिलेज है यह तो दे खिलए ही नहीं हो जाती लेकिन इस सेड में अगर कोई पॉइंट हो एक ही जगा एरो जा रहा हो तो उसको रे बुलेंगे यहां लिखते हैं रे समझ में आया है बच्चो रे एने एक जग जाने वाला बान अब नेक्स्ट थर्ड पॉइंट लिखते हैं बच्चो लाइन सेगमेंट बराबर देखो बच्चो लाइन सेगमेंट आपको यह थोड़ा सा फीका लग रहा होगा तो आप जूम करके देख सकते हो ठीक लाइन सेगमेंट यहने क्या होता है बच्चो जहां दो डॉट हो बस हो लाइन सेगमेंट तो देखो यहां एक डॉट है और यहां एक डॉट है बराबर है यह जो दो डॉट है इसको हम लाइन सेगमेंट कह सकते हैं यह वाला और यह वाला लाइन सेगमेंट हो सकता है यहां से ले तो जैसे कि मैं M से लेकर T तक लिख सकता हूँ लाइन सेगमेंट बराबर है तो यहां बहुत सार है सेग, सेग, MO, सेग, OT, सेग, MT, बराबर है और भी कुछ है, सेग, OS, सेग, यानि हम सिर्फ डॉट का डिश्टस देख रहे हैं, बराबर है, सेग, OR, सेग, OS, यानि दो डॉट के बीच का ये वाला डॉट और ये वाले डॉट, एरो से कोई लेना देना नहीं, सिर्फ सेग बोला, तो दो डॉट देखना, दो डॉट को पॉइंट लगा देना जैसे ये वाला, ये तो बस इतना आपका सेग हो जाएगा, OS और सेग, OT, सेग, ON, सेग, ON, सेग, OP, सेग, OP, यहाँ समझ में आया हैं बच्चो, सेग येने क्या है, यहाँ डॉट लगा होना चाहिए और आगे में भी डॉट लगा होना चाहिए, फिर उसके बाद में arrow रहा, उससे कोई मतलब नहीं, बस हमें दो dot के बीच का distance यहने सेग होता है, तो यहाँ पर segment, line segment आपने निकाल लिया, अब lines क्या है, fourth point, यहाँ लिख लेते हैं बच्चो, lines, क्या लिखते हैं, lines, अब lines हैने क्या है, अब line हैने, जिसमें दोनों तरफ arrow जा रहा है, दोनों तरफ, तो वो line, दोनों तरफ arrow तो देखो, यहाँ पर भी arrow जा रहा है, और इस side में भी arrow, तो यहाँ मैं लिख लेता हूँ, line, line को L लिखते हैं, बच्चो, L, इस बात का देहां रखना, line, M, T, M से T तक, यम हो नहीं, यम से लेकर T तक, क्योंकि T के उधर भी line जा रहा है, T के इधर भी, वो segment, M, T, arrow को छोड़ दिये जाए, तो सेग, M, T, हो जाएगा, सेग, और arrow को ले लिए जाए, तो line, M, T, हो जाएगा, और दूसरी line, देखो, एक line इधर भी जा रहा है, और यह ऐसी भी जा रही है, यहने, दो, बिल्कुल, दोनों side में जा रही है, तो उसको line, R, N, line क्या होगा, R, N तो line, R, N, तो यह समझ में आया, तो चलो हम second question देखते हैं, हाँ, देखो बच्चों अभी question number second, write the different name of the line, different name, different name हैंने क्या होता है, अलग-अलग नाम, अलग-अलग नाम, जैसे आपको अलग-अलग नाम से बुलाते हैं, कभी चिंटू, कभी बंटू, है न, कभी टुटू ऐसे नाम से बुलाते हैं, नाम तो वही हैं, कभी डुटू भी बुलाते होंगे, तो different name of the line, line के अलग-अलग नाम लिखो, तो मैं आपको answer दे रहा हो, यह answer वो red pen से मैं अभी नहीं लिखूँगा, क्योंकि उसमें बराबर color नहीं दीखते हैं, आपको जूम करना पड़ता इसे लिए, तो black pen से answer लिख लेते, different name of the line, line के अलग-अलग नाम, तो मुझे बताओ, दोनो तरफ तो arrow है, अगर जिसमें दोनो तरफ arrow हो, वो line, अगर मनलो यह line, arrow को मैं छोड़ देता हूँ, तो segment, समझ मैं, arrow को छोड़ देता हूँ, तो segment, और arrow को ले लिया, तो line, अब द आप बोलोगे, sir, A, B कहा, अगर मनलो इसको भूल गए, यानि इसको छोड़ दिये जाए, ऐसा अगर मान लेते है, यह A, और यह B, और बाद में, direct, यह dot नहीं है, point छोड़ दिये, तो भी line A, B तो बोल सकते हैं, क्योंकि वो line आगे-आगी जारी, उसके बाद में कितने points आ लाइन, जैसे मैं आपको एक उधारन दे रहा हूँ, railway line नाम सुना है, railway line, अगर आप नाकपूर से बैठें, और अगर आपको मानलो बॉम्बे जाना हो, तो अम्रावती भी आएगा, मुझे नहीं पता हूँ, बॉम्बे कभी गया नहीं, मान लेते, अम्रावती आएगा, बड़ोधर आएगा, और भी कोई नाम आएगा, लेकिन जैसे जैसे आगे जाएगे, railway line भी तो आगे जाएगी, यल, line तो आगे जाते ही रहेगी, तो ये भी तो line है, अम्रावती से अगर बड़ोधर आगए, तो भी तो उसको line बोलोगी, railway line ही बोलोगी, क्या उसको road बोल सकते है, different name लिखना है, अलग अलग नाम, फिर हम B, C बोल सकते है, B से लेकर, line B, D बोल सकते है, और उसके बाद में line C, D बोल सकते है, music player, C से लेकर, और line A से लेकर, D तक भी बोल सकते है, याने A, B, A, C, A, D, हो गया, B, C, B, D, C, D, ऐसा ही बोल सकते है, A से लेकर, D तक भी हो सकता है, याने आप कोई भी, एक distance और दूसरा distance लेकर, उसको line नाम दे सकते है, क्योंकि error तो उसी वे से आगे जा रहा है, तो यह हो गए different name of line, तो अगर मैं, आपको अगर एका question home mark दूँ तो आप कर सकते हो, बच्चों, तो इसके अलग-अलग नाम मुझे आप बताना, तो अब हम next question देखते है, चलो बच्चों, थर्ड question देख रहे है, अब थर्ड question में आपको सिर्फ मैच करना है, बड़ा मज़ा आता होगा, याद आती होगी nursery की, जब आप nursery KG1, KG2 में रहे होगे, तो उस समय बस, टीचर क्या होगे, कि वास 100 marks का paper तो ऐसी आना चाहिए न, तो चलो, ऐसी देख लेते हैं इसको, सबसे पहले तो जहाँ दोनों तरफ arrow है, तो उसको line कहते, दोनों तरफ arrow हो, तो line, अगर एकी तरफ arrow हो, तो ray मैंने आपको पहले बताया इसी वीडियो में, दोनों तरफ arrow हो, तो उसको line कहेंगे, तो दोनों तरफ arrow है, तो इसको line कहेंगे, ओके, तो यह ऐसा joint कर दो, यह हो गया, अब जिसके एकी तरफ arrow हो है, तो उसे हम क्या कहेंगे, बच्चो, क्या कहेंगे, ray, देखो, एकी side में arrow है, तो इसको ray, इसको हम धनुश बान भी बोलते हैं, बान, राम का बान, अर्जुन का बान, उस प्राकार से, एकी तरफ arrow है, रे, और जिसको arrow नहीं है, लेकिन दो dot है, इधर भी dot, इधर भी dot, बराबर है, तो उसको बोलते, line segment, segment, line नाम नहीं भी रहता कभी-कभी, सिर्फ segment, तो देखो, यहाँ दोनों तरफ dot है, तो हम इसको नाम देंगे, segment, द इसको नाम क्या देंगे, plane, तो यह हो गया, plane, plane का मतलब होता है, बच्चो, आपके पास कोई slate होगी, party, party, लिखने की party जो होती है, slate, तो वो बिल्कुल plane रहती है, उपर से, तो इसलिए उसको plane, बिल्कुल वही है, plane का मतलब, उपर से बिल्कुल कोई भी भाग, जैसे आप हम खोर्त question देख रहे है, बच्चो, अपना question number अभी शुरू हो रहा है, बहुत ही important है, आप बराबर ध्यान से सुनिए, तो यहां लिखा है, observe, क्या लिखा है, observe, observe का मतलब होता है, निरिक्षन करना, याने ध्यान से निरिक्षन कीजिए, आप observe the figure below, यह जो figure दिया है, इसक आप को क्या लिखना है, parallel line, parallel line का मतलब क्या होता है, बच्चो, अगर मैंने एक line ऐसे निकाला, draw किया, उसके बाद में second line अगर मैं draw करता हूँ, तो यहां जो distance है, और यहां का distance, यहने starting distance and ending distance, और center में भी, जहां कई भी आप अगर distance count करोगे, तो वो distance कैसे होना चाहिए, same ह होना चाहिए, just like, आप क्या बोल सकते हो, बताए, track, railway track, rail की पट्री, वो कैसे सभी तरफ, same रहती न, तो उसको parallel line, यहनि यह कभी भी एक दूसरे को ऐसी cross नहीं करेगी, जैसे यह वाली line है, यह complete ऐसे सीधी जा रही है, यह ऐसे cross नहीं करेगी, cross नहीं करेगी, उसको बोलत सकती है, देखो यह 3 line continue, अगर मानलो मैं continue, ऐसे आगे आगे बढ़ाता हूँ, तो यह कभी एक दूसरे को cross नहीं करेगी, ऐसी भी हो सकती, parallel line, parallel line, ऐसी भी हो सकती है, इस side में आप ऐसे निकाल सकते हो, बराबर है, तो parallel line, ऐसा नहीं, क्या बस यह horizontal shape में ही होगा, vertical shape में भी ह हो सकती है, और sliding shape में भी हो सकती है, आपको बराबर ध्यान से observe करना है, बराबर ध्यान रखो, तो मैं observe करता हूँ, सबसे पहले तो देखो, मुझे parallel line, यह वाली एक line, आपके समने draw किया मैंने, ओके, after then, यह वाली एक line, देखो मैंने draw किया, ओके, यह वाली line और यह वाली line देखिए, अब मैं सीधी-सीधी line draw कर रहा हूँ, और इस side में भी, तो मुझे बताओ, कई पर भी crossing नहीं हो सकती, तो यह parallel line है, ओके बच्चों, तो चलो, एक point तो मिल गए, आपको parallel line वाला, तो यहा parallel line, parallel line, parallel line, parallel line, लिखा, अब parallel line में क्या होगा, यहाँ पर line A and line P, यह M नहीं ले सकते हैं, क्योंकि अगर मानलो मैंने M ले लिया, जैसे कि मानलो यह A ले लिया, और यह P ले लिया, यह parallel, अगर मानलो M लेता हूँ, तो यह तो crossing हो जाएगी न, तो crossing नहीं होना चाहिए बच्चो, इसलिए यहाँ M नहीं लेना है, तो यहाँ पर parallel line, लिखते हैं, तो सबसे पहले कुन सा होगा, solution में, line, यहाँ line, line A, line A, and line, और दूसरा line कुन सा होगा, P, line P, तो parallel line का एक sign भी रहता है बच्चो, मैं वो sign दे देता हो, ठीक है, तो sign कौन सा होगा, यह, देखो ऐसी दो खड़ी line, ऐसी निकालना, इसको बोलते parallel line, ओके, यह parallel line का sign है, इस बात का ध्यान रखना, यह वाला जो है न, parallel line का sign है, ओके, अब यह हो गया, उसके बाद में और दूसरा देखते बच्चो, अब दूसरा, second, इसमें parallel line इतनी नहीं है, और भी है parallel line, आप देख सकते हो, यह देखो, यह देखो, यह B, और यह M, और यह Q, है न, B, M, Q, यह कितने भी अगर continue आगे भी जाएगी, तो cross नहीं होगा, देखो, मैं आपको practically बता रहा हो, बराबर यह cross नहीं करेगी, किसी को भी cross नहीं करेगी, यह देखो, देखो, आगई एक के उपर है, तो यह तीनों line कैसे है, parallel one, यह वाला एक, यह second और यह third, है न, तो यह parallel line है, तो आप ऐसा लिख सकते हो, यहां मैं लिख रहा हो, आप भी लिख लो, line, line कौन सा है, B, line B, parallel, यह parallel का साइन है, बच्चों, ध्यान रखना है, line, line कौन सा हो गया, M, line, M, parallel, line, Q, line, Q, okay, line, line Q, line Q, okay, तो यह हो गया, parallel line, complete, फटा बट लिख लो, बच्चों, फटा बट लिख लो, देखो, बच्चों, भी parallel line हो गया, अभी second, concurrent line, concurrent line, यह भी solution में आएगा, concurrent line, मैंने लिख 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 लिया, concurrent line, ओके, अभी concurrent line का मतलब क्या होता है, एक point से, जैसी कि एक point है, इस point से, जितनी भी line जाएगी, एक point से, कही line draw कर सकते, है, number of line draw कर सकते, you can draw number of line, that is called, concurrent line, only one point, यहने, line passing through only one point, तो देखो, यह जो है, एक ही point, इसमें से line कुनसी जा रही, ए, तो यह concurrent line हो गई है, तो आप लिख सकते हो, line, line, a, कॉमा कर दो, यहाँ पर sign नहीं रहता है, parallel का sign रहता हूँ, ऐसा नहीं रहेगा, उसके बाद में, यह वाली भी line, यहाँ से गई है, line b, line b, उसके बाद में, यह वाली एक line है, कुनसा है, line, c, okay, concurrent line, अभी, अप्टर देन, और एक line गई है, बच्चों, यहाँ से, यह वाली, तो इसको हम बाद में लेते, क्योंकि यह वाली जो line है, यह line तो इस point से भी गई है, यह वाले point स से भी एकर passing हुई है, और इस point से भी passing हुई है, तो इसलिए इस line को खिलाल हम छोड़ देते, okay, तो यहाँ तक समझ में आया होगा, अभी हम फिर से आगे बढ़ते, आगे बढ़ते, उसके बाद में यह वाला point देते, इस point से कुनसी line passing हुई है, m, और m भी हुई है, और यह से वाली भी, हैंने दो line passing हुई है, तो इसलिए हम यहाँ लिख लेते, line, line m, line m, इस point से यह जो एक point है, इसमें से दो line passing हुई, one and two, तो फिलाल तो one का ही नाम लिखते, क्योंकि यह two second line, यहाँ से भी passing हुई है, तो इसका नाम बाद में लिख लेंगे, okay, यहाँ तक समझ मे आगया होगा आपको, अब हम start करते, आगे, आगे का point, मैं color change कर देता हूँ, अब यह वाला एक point है, इस point से भी कितनी line draw हुई है, one, two, and यह last वाली three, तो यह last वाली जो line है, यह तो सभी से passing हुई है, लेकिन यह वाली एक line ले ले लेते, line, यह कुन सा है बच्चो, line P, line P, line and line Q, ओके, और last में एक line लिख लेते, line, line कुन सी, यह मैं, यह यहाँ देखो, यह A था, और यह कुन सा है, D, यह वाली line है, इसको मैं black color कर देता हूँ, यह देखो, यह वाली line जो है, यह एक line ले ले लेते, यह सभी point से गई है, तो line A, B, ओके, तो यह होगे concurrent line, समझ में है बच्चो, चलो फटाबट note कर लो आप, हम यहाँ concurrent, यहाँ पर point of concurrence के तरफ बढ़ रहे है, ओके, तो फटाबट note कर लो, जल्दी जल्दी, fast, बच्चो देखो, अभी हम concurrent, यहाँ लिखते, points of concurrence, तो मैं लिख लेता हूँ, point of concurrence, यह बहुत ही simple है, point of concurrence, point of concurrence का मतलब, एक point, इसमें से number of line draw कर सकते, ने, कई line draw कर सकते, एक से ज़्यादा line जहां से draw हुई, वो concurrence point, तो मुझे लगता है, यहाँ एक से ज़्यादा line draw हुई है, यह point का नाम क्या है, ए, तो यहाँ पर point, कि इसमें भी एक से ज्यादा लाइन ट्रो एक लाइन ड्रों रही लेकिन यहां पर पॉइंट सी पोइंट सी ओके यह वाला जो एक पउयंट है डी nuevo से जएदा लाईं रौउ की आप ऊच्छी थे तर देख पाए होगे अगर आप भूल गये तो फिर से बैड़ियो को सर्च करके देख सकते हो ओके तो जहीन वंद मातरम हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो